उम्नमो भग्वते वासुदेवाया आप सबका आज की शिमत भगवत गीता के यथा रूप के पठन में पुना स्वाकत है आज हम भूमी का कपठन करेंगे इसका शबदात है मैं घोर अज्ञान के अंधकार में उत्पन हुआ था और मेरे गुरू ने अपने ज्ञान रूपी प्रकाश से मेरी आखें खोल दी मैं उन्हें सादर नमस्कार करता हूँ श्री रूप गो स्वामी प्रभुपाद कब मुझे अपने चरण कमलों में शरण प्रदान करेंगे जिन्होंने इस चगत में भगवान चतन्य की इच्छा की पूर्ती के लिए प्रचार योजना अर्थात मिशन की स्थापना की है मैं अपने गुरु के चरण कमलों को तथा समस्त वैशनवों के चरणों को नमस्कार करता हूँ मैं श्रील रूप गोस्वामी तथा उनके अग्रज अथाद बड़े भाई सनातन गोस्वामी एवं साथी रगुनात दास रगुनात भट गोपाल भट एवं श्रील जीव गोस्वामी के चरण कमलों को सादर नमस्कार करता हूँ मैं भगवान कृष्ण जैतन्य तथा भगवान नित्यानंद के साथ साथ अद्वेद आचारय गदाधर श्रीवास तथा अन्य पारशदों को सादर प्रणाम करता हूँ मैं श्री मती राधरानी तथा श्री कृष्ण को श्री ललिता तथा श्री विशा का सक्यों सहित सादर नमस्कार करता हूँ हे कृष्ण करुणा सिंदू दीन बंधू जगत्पते वोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते हे खृष्ण आप दुख्यों के सखा तता सृष्टी के उद्गम हैं आप गोपियों के स्वामी तता राधारानी के प्रेमी हैं मैं आपको साधर प्रणाम करता हूँ दब्तकांचन गोरांगी राधे व्रिंदा वनेश्वरी विश्भानू सुत्य देवी प्रणामामी हरी प्रिये मैं उन राधारानी को प्रणाम करता हूँ जिनकी शारीर एक कांती पिगले सोने के सद्रिश है जो व्रिंदावन की महरानी हैं आप राजा विश्भानू की मैं भगवान के समस्त वैश्णव भक्तों को साधर प्रणाम करता हूं बेकल्प व्रिक्ष के समान सब सबों की इच्छाएं पूर्ण करने में समर्थ हैं तथा पतित जीवात्माओं के प्रती अत्यंत दयादो हैं श्री कृष्ण चैतन्या प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवास अधी गौर भक्त व्रिंदा मैं श्री कृष्ण चैतन्या प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवास आधी समस्त भक्तों को साधर प्रणाम करता हूं हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा हरे रामा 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 हरे हरे बुमिका के सरप्रतम यह सब प्रार्थनाय लिखी हैं और यह प्रार्थनाय हम हमेशा सुझ़े की भागपतम क्लास के प्रारण में और भगण गीता मंतिर में बोलते हैं और वैसे भी जब भी हम कोई भी बगवान का आपस में इश्ठ कोश्टी करते हैं कोई क्लास करते हैं रायमली की साहव या अपने डिवोटीज हैं उनके साहगे के अन्य भक्तनों के साथ जब कोई भी असी गोष्टी करते हैं बैठके कुछ चिंतन मनन करते हैं तो इन सब रातना को हम पहले जरूर इनका उचारन करते हैं अगर मेरी हिंदी में कोई तुटी रह जाए तो प्लीज इसको ख्षमा कीचेगा मैं कोशिश कर रही हूं कि धीरे धीरे ऐसे बोलते बोलते मेरी हिंदी अच्छी हो जाएगी भगवद गीता को गीत उपनिशत भी कहा जाता है यह वेदिक ज्यान का सार है और वेदिक साहित्य का सरवादिक समयत्वपूर्ण उपनिशत है निसंदेह भगवद गीता पर अंग्रेजी भाषा में अनेक भाष्य प्राप्त हैं अतेव एक अन्य भाष्य की आवश्यक्ता के बारे में प्रश्न किया जा सकता है इस प्रस्तुत संस्करण का प्रयाजन इस प्रकार बताया जा सकता है हाल ही पिए एक अमरीकी महिला ने मुझसे भगवगीता के अंग्रेजी अनुवात की समस्तूती चाही निसंदह अमेरिका में भगवगीता के अनेक अंग्रेजी संस्करण उपलब्द है लेकिन जहां तक मैंने देखा है केवल अमरीका ही नहीं अपितु भारत में भी उनमें से कुई पूर्ण रूप से प्रामाडिक संस्करण नहीं मिलेगा, क्यूंकि लगबग हर एक संस्करण में भाष्यकार ने भगवत गीता यदा रूप के मर्म का स्पर्श किये बिना अपने मतों को व्यक्त किया है. तो यह सब जो भूबीका है यह शिला प्रवपाद वारा लिखी गई है. भगवत गीता का मर्म भगवत गीता में ही ब्यक्त है. यह इस प्रकार है. यदि हमें किसी औशदी विशेश का सेवन करना हो तो उस पर लिखे निर्देशों का पालन करना होता है. हम मनमाने धंग से या मित्र की सना से औशदी नहीं ले सकते. इसका सेवन लिखे हुए निर्देशों के अनुसार या चिकित्सक के निर्देशानुसार करना होता है. इसी प्रकार भगवद गीता को उसके वक्ता द्वारा दिये गए निर्देशानुसार ही ग्रहण या स्विकार करना चाहिए। व्यक्तित्व वाला बताता है कि तो साथ ही हमें यह भी जाना होगा कि भगवान श्रीक्रिष्ण पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान है जैसा कि शंकराचार्य रामानजुचार्य मध्वाचार्य निंबार्क स्वामी श्रीचतन्य महाप्रभू तथा भारत के वैदिक ज्या विशेष्टया श्रीमत भागवतम में जो भागवत पुरान के नाम से विख्यात है वे इसी रूप में स्विकार किये गए हैं कृष्णस्तु भगवान स्वयम अतेव भगवत गीता हमें भगवान ने जैसी बताई है वैसे ही स्विकार करनी चाहिए भगवत गीता के प्रोक्त वानहम व्यम विवस्वमानवे प्राह मनुरिक्ष्वा के अब्रवीत एवं परंपरा प्राप्तिमं राजर्श्यो विदु सकालेनेह महता योगो नस्टह परंतप सेवायम मया तेद्य योग प्रोक्तह पुरातन भक्तोसी में सखा चेती रहस्यम योत्य दुत्त यहां पर भगवान अर्जन को सूचित करते हैं कि भगवद गीता की है योग पद्धती सर्वप्रथम सूरेदेव को बताई गई थी, सूरेदेव ने इसे मनु को बताया और बनु ने इसे एक्षवाको को बताया, इस प्रकार गुरुपरंपराद्वारा यह योग एक वक्ता ने दूसरे वक्ता तक एक वक्ता से दूसरे वक्ता तक पहुंशती रही लेकिन कालंतर में ये चिंद बिंध हो गई फर्स वरू भगवान को इसे फिर से बताना पड़ रहा है इस बार अर्जुन को कुरुक्षेतर के युद्धस्तल में और हम सब को मालूम है ये ये महाभारत की बात हो रही यह पर और थोड़े ही दिर बाद कलियूग का प्रारम होना था तो भगवान को मालूम था कि कलियूग में किस प्रकार के जीवा जन्म लेंगे उनको किस प्रकार की दिशा निदेश चाहिए और भगवान को मालुम था वे पुना आएंगे इस कल्यूग में चतने महार प्रभु की रूप में भी और भागवतम हम सब को मिलेगी पढ़ने के लिए डिसकस करने के लिए चिंतन मनन करने के लिए तो भगवान ने कितने दयापूर्वक हम लोगों के लिए हम कल्यूद के जीवा जीवों के लिए हमारे आने से पहले उनको पता था कि ये यूग कितना इसको बहुत है सब यूग के से अब जब उनकी तूला करेंगे तो ये कितना कमजोर होगा इसमें सर्फ एक ट्रूथ हुञनेस को बोते है सच्चार बस वही एक धल्म का की जो घुड़ाई का ससाथ प्रोट को बहुते हैं लेग लेग जैसे एक टेबल की चार होते हैं पर टेबल खड़ा होता है तो एक ही चीज एक ही टांग बचलेगी वो है सच्चाई और हम लोगों को किस-किस चीज की अवशकता है वो समझाने के लिए भगवाण ने बहुत ही कृपा करके अरजुन को अरजुन जोकी सर्व गुर्न संपना थे फिर भी निमित पूर निमित बने और वो इंस्ट्रुमेंट बने और सारी भगवर गीता हम लोगों के लिए भगवान ने अरजुन के माध्रम से गया अरजुन में सारे प्रश्न किये और भगवान में सारे प्रश्नों की उत्तर दिये और ये सब हमारे जीवन को कैसे चलाना है उसके लिए ये एक तरह की हमारे लिए नानियुल है जैसे हम को एक चीज खरीबते हैं तो हमको एक किताब मिलती है उसमें सब लिखा होता है कि क्या करना है क्या नहीं करना है इस वस्तु के उपयोग के लिए उसी प्रकार भगवद गीता हम सब के लिए भगवान कृष्ण ने कुरुक्षेत्र में आर्जुन को महभारत की युद के प्रारम में कहीं वे आर्जुन से कहते हैं कि मैं तुम्हें ये परम रहसे इसलिए प्रदान कर रहा हूं क्यूंकि तुम मेरे भग्त तथामित्र हो इसका तात्पर यह है कि भगवद गीता ऐसा ग्रंथ है जो विशेश रूप से भगवद भग्त के मित्र है अध्यात्म वादियों की तीन श्रेण आपका has been यानी योगी तथा भक्त याखी निर्वेशेश वादी ध्यानी और भक्त यहां पर भगवान अर्जुन से स्वल्श्ट कहते हैं कि उसे इस नवीन परंपरा गुरु परंपरा का प्रथम पात्र बना रहे हैं क्यूंकि पराचीन परंपरा खंडित हो गई है अतेव यह भगवान की इच्छा थी कि सूर्य देव से चली आ रही विचारधारा की दिशा में ही अन्य परंपरा स्थापिक की जाए और उनकी यह इच्छा थी कि उनकी शिक्षा का वितरन अर्जुन द्वारा नए सिरे से हो वे चाहते थे कि अर्जुन भगवान गीता ज्यान का प्रमाणिक विद्वान बने अतेव हम देखते हैं कि भगवद गीता का उपदेश अर्जुन को विशेश रूप से दिया गया क्यूंकि अर्जुन भगवान का भक्त प्रत्यक्ष शिश्य तथा घनिष्ट मित्र था अतेव जिस व्यक्ति में अर्जुन जैसे गुन पाए जाते हैं वह भगवद गीता को सबसे अच्छी तरह समझ सकता है कहने का अतात पर यह है कि भगवान से प्रत्यक्ष रूप से संबंधित होना चाहिए जोहीं कोई भगवान का भगवान बन जाता है त्योंहीं उसका सीधा भगवान से संबंध हो जाता है यह एक अत्यन्त विषद विशय है लेकिन संक्षेप में यह बताए जा सकता है कि भग तथा भगवान के मध्य पांच प्रकार का संबंध हो सकता है पहला संबंध कोई निश्क्रिय अवस्था में भक्त हो सकता है दूसरा कोई सक्रिय अवस्था में भक्त हो सकता है, तीसरा कोई सखा रूप में भक्त हो सकता है, चौथा कोई माता या पिता की रूप में भक्त हो सकता है, और पांचमा कोई दमपती प्रेमी की रूप में भक्त हो सकता है, और साथ सथ हम ये भी बोला चाहते हैं कि शिषर्चन अरजुन के मेरे भाई भी थे तो भाक्त शिष्ञ घनिष्ट मित्र की साथ साथ उनका एक बहुत ही घनिष्ट संबंध भी ऑफ उनके मेरे भाई लगते थे भगवान अरचुन के तो पांच रूप में हम भगवान के साथ हमारे संबंद हो सकते हैं भक्ति में ही . अंकाश पाताल का अंतर है यह द्रब्यमित्रत है जो हर किसी को प्राप्त नहीं हो सकती निसंद्रेक व्यक्ति का भगवान से सीथा संबंद होता है और यह संबंद भक्ति की पूर्टा से ही जागरित होता है किन्तु जीवन की वर्तमान अवस्था में हमने नाकेबल भगवान को भूला दिया है अपितु हम भगवान के साथ अपने शाश्वत संबंद को भी भूल चुके हैं लाखों करोर जीवों में से प्रतेक जीव का भगवान के साथ नित्य द सिद्धी कहलाती है यह स्वरूप कि अथात्त स्वभावि क्या मुलभूत स्किति की पून्ड़ता कहलाती है अत्य अर्चुन भक्त था और मियर्भवान के संपर्क में मित्र रूप में था मैं हमें इस बात पर विश्यश्ट ध्यान देना चाहिए कि ह verdict्वान ने भगवत- बाच परंब्रम्ह परंधाम पवित्रम पर्मंभवान पुरुषम शाश्वतं दिव्यम आदिदेवम अजम विभुम आहुस्त्वा मृषय सर्वे देवर्शीर नारदस्तथा असितो देवलो व्यासह स्वयं चैव ब्रवीशिमे अर्जुन ने कहा आप भगवान परंधाम पवित्रतम परंसत्य हैं आप शाश्वत दिव्यादि पुरुष अजन में रथा बहानतम हैं नारद, असित, देवल तथा व्यास जैसे समस्त महमुनी आपकी विशे में इस सत्य की पुष्टी करते हैं और अब आप स्वयम मुझ से इसकी घोशा कर रहे हैं हे कृष्ण आपने जो कुछ कहा है उसे पूर्ण रूप से मैं सत्य मानता हूँ हे प्रभू ना तो देवता और ना ही असुर आपकी व्यक्तित्व को समझ सकते हैं भगवान से भगवद गीता सुनने के बाद अर्चुन ने कृष्ण को परम भ्रह्म स्विकार कर लिया प्रतियक जीव ब्रह्म है लेकिन परम पुरुष्वत्म भगवान परम ब्रह्म है परम धाम का अर्थ है कि वे सबों के परम आश्रेक या धाम है पवित्रम का अर्थ है कि वे शुद्ध है भौतिक कलमश से बेदाग है पुरुशम का अर्थ है कि वे परम भोगता हैं शाश्वतम अर्थात आदी सनातन दिव्यम अर्थात दिव्य आदी देवम भगवान अजम अर्थात अजन्मा और विभूम अर्थात महानतम हैं तो यदी हम इस भुमिकाओं को ठीक से सुने समझें तो एक तरह से हम पूरी भगवादगीता को अचीतरा से समझ सकते हैं जो आप पहले से लेकर अठारमा अध्याए पढ़ते हैं अध्या पूरे अध्याए कुर या Macawad सब्सजिते। यदि आप समर्जदा चाहें आपके पास समय बहुत कम हो तो आप किवद भूमी का यानि कि इंट्रड़क्शन जो होती है भगवद गीता याता रूप की वही आपको इतना ज्यान देदेगी कि आप दूसरों तक इस भगवद गीता को शेर कर सकते हैं उनके साथ बांट सकते हैं को यह सोच सकता है कि चूंकि प्रिश्ण अर्जुन के मित्र थे अर्जुन यह सब चाटुकारिता के रूप में कह रहा था लेकिन अर्जुन भगवद गीता के पाठकों के मन से इस प्रकार का संदेह दूर करने के लिए अगले श्लोप में इस प्रशंसा की पुष्ट अर्जुन श्रीकृष्ण से कहता है कि वे जो कुछ भी कहते हैं उसे वह पूर्ण सत्य मानता है सर्वमेत रितम मन्ने आप जो कुछ कहते हैं उसे मैं सत्य मानता हूँ अर्जुन यह भी कहता है कि भगवान के व्यक्तितु को समझ पाना बहुत कथिन है यहां तक की बड़े-बड़े देवता भी उनको नहीं समझ पाते इसका मतलब यह हुआ कि भगवान मनुष्य से उन्चे व्यक्तितु द्वारा भी जाने नहीं चाह सकते अतयव मानव मात्र भक्त बने बिना भगवान श्रीकृष्ण को कैसे समझ सकता है अतयव भगवद दीता को भक्ति भाव से ग्रहन करना चाहिए किसी को यह नहीं सोचना चाहिए कि वह कृष्ण के तुल है नहीं यह सोचना चाहिए कि कृष्ण समाने पुरुष है या कि एक महान व्यक्तित्व है भगवान श्रीकृष्ण साक्षात पुरुष उत्म भगवान है अते भगवत गीता के कथनानुसार या भगवत गीता को समझने का प्रयत्न करने वाले अर्जुन के कथनानुसार हमें सिध्धान्त रूप में कम से कम इतना तो स्विकार कर लेना चाहिए कि श्री कृष्ण भगवान है और उसी विनीत भाव से हम भगवत गीता को समझ सकते ह जब तक कोई भगवद गीता का पाथ विनब्रभाव से नहीं करता है, तब तक उसे समझपाना अत्यंत कठिन है, क्योंकि यह एक महान रहस्य है. तो भगवद गीता क्या है? भगवद गीता का प्रयोजन मनुश्य को भवतिक संसार के अज्यान से उबारना है. प्रत्यक व्यक्ति अनेक प्रकार की कठताईयों में है. जिस प्रकार अर्जुन भी कुरुक्षेत्र में युद्ध करने के लिए कठिनाई में थे, अर्जुन कि श्रीकृष्ण की शरण ग्रहाण कर ली फलस्व रूप इस भगवत-गीता का प्रवचन हुआ अर्चुन ही नहीं वरण हम में से प्रत्य प्यक्ति इस भौतिक अस्तित्व के कारण चिन्ताओं से फूर्ण है हमारा अस्तित्व ही अनस्तित्व के परिवेश में है पस तहर हमें अनस्तित्व से भयवित नहीं होना चाहिए हमारा अस्तित्व सनातन है eternal है लेकिन हम किसी ना किसी कारण से असत में डाल दिये गए हैं असत का अर्थ उससे है जिसका अस्तित्व नहीं है कश्ट भोगने वाले अलेक मनुश्यों में केवल कुछ ही ऐसे हैं जो वास्तम में यह जानने के जिग्यासु हैं कि वे क्या हैं वे इस विशम स्थिति में क्यों डाल दिये गए हैं आधी आधी जब तक मनुश्य को अपने कष्टों के विशे में जिग्यासा नहीं होती जब तक उसे यह अनुबूती नहीं होती कि वह कष्ट भोगता नहीं अपितु सारे कष्टों का हर डूनना चाहता है तब तक उसे सिद्ध बानव क को मानव नहीं समझना चाहिए मानवता तभी शेय नहीं शुरू होती है जब मन में सुट्र क के जीग्यासा उदेद होती है सुट्र में इस जग्यासा को अ wydaje 먹고 है ए ver Kabaldite जो लोग यह सारे कार आइक प्रारम करदेते हैं कि वह क्यूंक उठा या वे कहां से आए हैं और मृत्यू के बाद कहां चाहेंगे वेही भगवतगीता को समझने के सुपात्र विद्यार्थी हैं। निष्ठावन विद्यार्थी में भगवान के प्रति आदर भाव भी होना चाहिए अल्जुन ऐसा विद्यार्थी था। जब मनुश्य जीवन के वास्तविक प्रयोजन को भूल जाता है तो भगवान कृष्ण विशेश रूप से उसी उद्देश की पुनर स्थापना के लिए अवतार लेते हैं। तब भी असंक्य जाकरित हुए लोगों में से कोई एक होता है जो वास्तव में अपनी सिति को जान पाता है और यह भगवत गीता उसी के लिए कही गई है। के लिए कारण अर्जुन समस्त अज्ञान अधात अविद्या से मुक्त था लेकिन कुरुक्षेत्र की उदस्थल में उसे अज्ञान में डाल दिया गया ताकि वह भगवान कृष्ण से जीवन की समस्याओं के विशे में प्रश्ण करें। जिससे भगवान उसकी व्याख्या भावी पीडियों के लिए मनुष्यों के लिए लाप के लिए कर दें और जीवन की योजना का निर्धारन कर दें तब मनुष्य तद्धनुसार कारे कर पाएगा और मानव जीवन के उदेश्य को पूरण कर सकेगा भगबद गीता की देश्य वस्तु में पांच मुल सत्यों का विज्ञान नहीं थे सर्वप्रथम इश्वर के विज्ञान की और फिर जीवों के स्वरूप स्तिति की विवेचना की गई है इश्वर है जिसका अर्थ नियनता है और जीव का अर्थ है नियंतरेत इश्वर कंट्रोलर है और जीव यानि कि हम लोग कंडिशन सोल हम लोग कंट्रोल्ड है यदि जीव यह कहे कि वह नियंत्रित नहीं अपितु स्वतंत्र है तो वह पागल है जीव सभी प्रकार से कम से कम बंध जीवन में तो नियंत्रित है कंडिशन लाइफ में हम लोग सब बंदे हुए हैं अते भगवगीता की विशे वस्तु इश्वर सर्वच नियंता तथा जीव नियंतरित जीवात्माय से सम्बंधित है इसमें प्रकृति यानि की भौतिक प्रकृति, काल, समस्त ब्रह्माण की कालाब्धी या प्रकृति का प्रकृति और कर्म यानि की कारेकलाप की भी व्याख्या है यह द्रिश्य जगत विभिन कारेकलापों से ओत प्रोत हैं जीव भिन-भिन कारियों में लगे हुए है। परम नियन्ता आप जो चाहें कहलें सबसे श्रेष्ट हैं। जीव कुण में परम नियन्ता के ही समान है उधारनात। जैसा कि भगवत गीता के विभिन अध्यावें में बताये जाएगा। भगवान भौतिक प्रकृती के समस्त कारियों के उपर नियन्ता रखते हैं। भौतिक प्रकृति स्वतंत्र नहीं है रहें पर्मेश्वर के निर्देशन में कारे करती है, जैसकि भर्वान कृष्ण कहते हैं, जब हम दृष्य जगत में आश्चर जनग घटनाएं घटते देखते हैं, तो हमें यह जाना चाहिए, इस दृष्य जगत के पीछे एक नियंत है बिना नियंत्रन के किसी भी किसी का प्रकट होना संभव नहीं नियंता को न मानना बच्पना है उधारनात एक बालक सोच सकता है कि जैसा कि हम अगले अध्यायों में देखेंगे सोने का एक कण भी सोना है समुद्र के जल की एक बुंद भी खारी होती है इसी प्रकार हम जीव भी परम नियंता इश्वर्ध या भगवान श्री कृष्ण के अंश होने के कारण सूक्ष्म मात्रा में परमेश्वर के सभी गुणों से युग्ध होते हैं क्योंकि हम सुक्ष्मी ईश्वर या अधिनस्थ ईश्वर हैं, हम प्रकृति पर नियंत्रण करने का प्रयास कर रहे हैं, जैसे कि वर्तमान में हम अंतरिक्ष या ग्रहों को वश्मी करना चाहते हैं, और हम में नियंत्रण रखने की यह प्रवृति इसलिए है क्योंकि यह कृ प्रिष्ण में भी है ये दिपी हम में भौतिक प्रकृति का प्रभुत्व जमाने की प्रवर्ति होती है लेकिन हमें जानना चाहिए कि हम परम नियंता नहीं है इसकी व्याक्या भगवत-गीता में की गई है आज हम अपने पठन को यहीं विराम करेंगे और इसके भूमिका के जो आगी की बच्चे हुए प्रिष्ठ है इनको अगली दफार पढ़ेंगे सो मेरा आप सबसे अनरोध है कि आप कोशिश करें थोड़ा हिंदी में भी सुनने की और हिंदी में भी समझने की ताकि आप बहुत लोग मिलेंगे हमको जो जिनकी मात्रिभाशा अंग्रेजी नहीं है आजकल तो वैसे अंग्रेजी सब समझते हैं पर फिर भी हम अगर जा सकें जिसको हिंदी में समझ आता हो तो यह एक बहुत बड़ा और परोपकार तो नहीं कहना चाहिए एक यह श्रीडा प्रभुपात के द्वारा जो स्थापित इसकौन है और जिसमें उन्होंने हमको यह संस्कृत के ग्रंथों को हिंदी इंग्लिश और सभी भाशाम मे हम इसको प्रचार कर सकेंगे हिंदी में भी या अपनी जो भी हमारी भाशाम को जिसके उपर हम ज्यादा कॉंफिटेंट हैं जिसको बोलने में हम अपने आपको सक्षम मैसूस करते हैं तो हमको थोड़ा थोड़ा सही हो करना चाहिए खुद समझ के और दूसरों को इसका इ चाहिए वो आप थोड़े थोड़े नट्स या फूट्स जब भी आपको भी बहार जाए तो अपने साथ ओफर कराओ प्रशाद जुरू रखें सबको दें और चोटी-चोटी बुक्स दें प्रवपात की ताकि सभी जीवां का अंतिम धे तो है भगवान के श्री चर्णों में जाकर उनकी सेवा करना पर हम सभी सभी अपनी अपनी व्यवस्था अपनी अपनी सिती में कहीं न कहीं फसे हुए हैं कोई दसकदम आगे हैं भक्ति में कोई दसकदम पीछे हैं पर हम सब कहीं न कहीं भगवान से जुड़े हुए हैं तो हम सब सहयोग करें भगवान जगत बनाया है और भगवग गीता हमें दिए कि हमारी जो सोई हुई भकति है हमारी आत्मा के अंदर सोई भकति है वह चाकृत हो हम लोग हरे कृष्णा महामंतर का जाप करें सुने, ग्रंतों को सुने, समझें और इनका आगी प्रचार करें थोड़ा ही सही लेकिन करें यह हम सब को प्यूरिफाइ करेंगी और हम भगवान से पुनार जुड़ेंगे हम जुड़े हुए हैं हम भगवान कहीं अंशयम सबी पर हमारी आत्मा कहीं-कहीं भूली हुई है पर हम क्या डूंड रहे हैं हम सब की हमारे मन में सेवा है हम सब सेवा करना चाहते हैं अगर हमको भगवान की विशे में नहीं पताता तो हम कभी अपनी हॉबिस की सेवा करते हैं अपने बच्चों की सेवा करते हैं परिवार भगवान का दिया हुआ है इसको हमको यह भगवान नहीं हमको दिया है कि हम अपने जीवन को पुने उस अवस्था तक ला सके जहां पर भगवान हमें चाहते हैं हमारी भक्ती प्रारम हो और यह कि एक ऐसी सुनदर प्रक्रिए हैं जो हमको को तृत करती है तौ से खाने से हमारे श्रीश की दृति होती है और क्रांथों के पठन मनन मैं और प्रचार से हमारी आत्मा के दृति होती है तो आज ribs हम अपनी पठन यहीं पर विराम करते हैं नेक्स टाइम अगली दफ़ा हम इसके आंके इसको कंटिन्यू करेंगे ओके थांक्यू नितिका आप हमारे साथ जूड़े हैं आज मैं हिंदी बोलने की कोशिश कर रही हूं और अगर मेरे से कोई तूटी हो जाए तो प्लीज इसको आप शमा कीजिए धन्यवाद जूड़ने के लिए साथ हर्यम तद साथ रे कृष्णा करें अगरें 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 अगरें